स्वतंत्रता संग्राम में किन किन बहुजनों ने दी कुर्बानी? भारतीय आज़ादी के इतिहास को दर्शाने के मौके पर देश के इतिहासकार और लेखक दलित वीर और वीरांगनाओं की कुर्बानी एवं उनकी वीर गाथाओं को उजागर करने की बजाय उस पर पर्दा डालने का काम करते रहे हैं। इन वीर और वीरांगनाओं की सूची बहुत लंबी है और इनका इतिहास भी बहुत गौरवशाली है, लेकिन भारतीय इतिहास को पढ़ने से यह स्पष्ट होता है कि देश में दलित व आदिवासियों के गौरवशाली इतिहास को रेखांकित करते समय गैर दलित लेखकों के शब्द चुक जाते हैं या कहें कि इनकी कलम की स्याही सूख जाती है। अब तक के इनके द्वारा लिखित झूठ व भयंकर तथ्य कदम कदम पर पकड़ा जा रहा है। रानी झांसी का किस्सा तो बहुत पहले उजागर हो ही चुका है। कुल मिलाकर गैर दलित इतिहासकारों की नज़रों में कोरी जाति से संबंध रखने वाली महिला झलकारी बाई भल्ला वीरांगना कैसे हो सकती हैं? Udham Singh. जलियांवाला बाग घटना की आज भी बड़े जोर शोर से चर्चा की जाती है और प्रत्येक वर्ष इस घटना को याद किया जाता है, लेकिन सत्य तथ्य को दर्शाने से गैर दलित बंगाली झांकने लगते हैं या फिर चुप्पी साध कर रह जाते हैं। ये आज भी जानबूझकर सच्चाई को सामने लाना नहीं चाहता, क्योंकि उस जलियांवाले बाग में ब्रिटिश हुक्म की आज्ञा का उल्लंघन करने वाले गैर दलित नहीं थे। उस दिन यानी 13 अप्रैल 1919 को आज़ादी के दीवानों की सभा बुलाने वाला महान क्रांतिकारी दलित योद्धा नत्थू धोबी था। उस दिन उस सभा में भारी संख्या में जुझारू दलित कार्यकर्ता ही शामिल हुए थे। इस बात का सबूत जनरल डायर के वे आंकड़े हैं जो ये दर्शाते हैं कि उस कांड में मारे गए 200 लोगों में से एक दलित समाज के लोग थे। दिल को दहलाने देने वाले इस कांड में अंग्रेजी फौजी की गोलियों के शिकार हुए दलितों में सभा संयोजक नत्थू धोबी, बुद्ध राम चूड़ा, मंगल मोची और दुलिया राम धोबी। एक अहम जानकारी, 13 अप्रैल 1919 के दिन पंजाब के अमृतसर के जलियांवाले बाग हत्याकांड हुआ था। उसके लिए जवाबदेह जनरल डायर को दलित समाज के Udham Singh ने 21 साल बाद क्यों मारा था? इस सवाल का जवाब ढूंढ रहा था तो पता चला कि जलियांवाला बाग में मरने वाले सभी लोग दलित अछूत थे। हत्या करने के लिए जनरल डायर को भेजने वाले उच्च जाति के लोग थे। इस हत्याकांड के बाद जनरल डायर को उच्च जाति के लोगों ने सम्मानित किया था। यह दबा हुआ इतिहास आज हमारे सामने आया है। मदारी पासी इतिहासकार सुमित सरकार ने जिन मदारी पासी को जून 1922 में अंग्रेज पुलिस द्वारा गिरफ्तार बताया है, उन्हें चौरी चौरा के लेखक सुभाष चंद्र कुशवाहा ने कभी गिरफ्तार नहीं किए जाने की बात बताई है। अंग्रेजों के पुलिस रिकॉर्ड में ऐसा कोई सबूत नहीं है कि मदारी पासी गिरफ्तार हुए और अंग्रेज अदालत में उन पर मुकदमा चला, जबकि अनेक आंदोलन पर तालुकेदार जमींदारों की फसल और संपत्ति लूट और उन पर हमले, बेगार लगान बंद करने तथा पुलिस को मुठभेड़ में अनेक आरोप लगाए। मदारी पासी का जन्म उत्तर प्रदेश के जिला हरदोई तहसील संडीला के गांव में मोहनखेड़ा में 1860 में हुआ था। कोई 60 साल की उम्र में गरमपंथी मदारी पासी ने 1921 के अंत में व 1922 के प्रारंभ में उत्तर पश्चिम अवध के किसान, मजदूरों एवं निम्न वर्ग के दबे कुचले लोगों के पक्ष में एक आंदोलन चलाए थे। ऐसा की स्थिति अंग्रेज जमींदारों के नियंत्रण से बाहर हो गई थी। मदारी पासी को केंद्र में रखकर कामतानाथ ने एक उपन्यास लिखा है, नाम है कालकथा। उपन्यास में मदारी पासी से जुड़े कई मिथकों एवं इतिहास का आख्यान है। हरदोई, बहराइच, बाराबंकी और सुल्तानपुर जिलों में मदारी पासी की लोकप्रियता गांधी जी के तर्ज पर अलौकिक किस्म की थी। मिसाल के तौर पर ऐसा कहा जाता है कि मदारी पासी हनुमान की भांति उड़कर कहीं भी पहुंच जाते थे। ऐसा कि हम Birsa Munda के आंदोलन में पाते हैं कि अंग्रेजों की बंदूक गोलियां पानी बन जाएंगी। यह रही जिला हरदोई तहसील संडीला के गांव में पहाड़पुर में मदारी पासी की समाधि। वीर गुंडा। कबीर ने गुंडा शब्द का प्रयोग किया नहीं, सूरदास ने गुंडा शब्द का प्रयोग किया नहीं, तुलसी ने गुंडा शब्द का प्रयोग किया नहीं, जायसी बिहारी मतीराम चिंतामणि किसी ने गुंडा शब्द का प्रयोग किया नहीं। छोड़िए, आधुनिक काल में भारतेंदु ने गुंडा शब्द का प्रयोग किया नहीं। बीसवीं शताब्दी से पहले दुनिया में किसी ने भी बदमाश के अर्थ में गुंडा शब्द का प्रयोग किया नहीं। हिंदी में गुंडा शब्द अंग्रेजी फाइल से आई है। तब जब बीसवीं शताब्दी के पहले दशक के बस्तर आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी वीर गुंडा को अंग्रेजों ने गुंडा बदमाश मान लिया। भारतीयों की नजर में वीर गुंडा स्वतंत्रता सेनानी थे, मगर अंग्रेजों की नजर में वह बिगड़ैल बदमाश। अंग्रेजों ने गुंडा एक्ट बनाया तो ठीक है, मगर आजाद भारत में गुंडा एक्ट क्यों? जिसने देश को आजाद कराया वही गुंडा। कोमल पहलवान। इतिहास में दफन कोमल पहलवान का लोक गीतों में जिंदा है। शौर्य इतिहास सहुआ कोल में कोमल तपते फूकते चौरा थाना ठीक दुपहिया चौरा जर गईल कोई मरम नहीं जाना। जी हाँ, चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 एक ब्रिटिश पुलिस चौकी पर स्वाधीनता आंदोलनकारियों का धावा, 22 पुलिसकर्मी जिंदा जलाए गए। गांधी जी का असहयोग आंदोलन वापस। इन्हीं आंदोलनकारियों में से एक थे कोमल पहलवान। कोमल पहलवान उर्फ कोमल यादव। यदि लोक गीतों पर भरोसा करें तो चौरी चौरा कांड में आरोपी कोमल पहलवान कुसमी जंगल में गिरफ्तार किए गए। साथ ही गद्दार हो गईल गोरा दिल्ले रुपया हो, कुसमी जंगल में पकड़ने कोमल भैया हो। चौरी चौरा कांड में जुर्म में 1924 की गर्मियों में उन्हें फांसी दे दी गई। देश में केतना गोरा अय्या, केतना कोमल झुल्ली भैया, फसिया माई रहू ना गुलाम ना बहिबू असुआ। महंगूराम। महंगूराम कौन थे, इतिहास नहीं जानता। 1942 की अगस्त क्रांति का बहुजन नायक, बैलगाड़ी का मामूली गाड़ीवान। सिपवा तो शायद आप जानते होंगे, बैलगाड़ी को खड़ा करने का बांस है। महंगूराम अगस्त क्रांति 1942 के दौरान अंग्रेजों द्वारा की गई जगदीश प्रसाद बचरी की हत्या के आक्रोश में थे। वह एक अंग्रेज सिपाही की सिपवा से पीट पीट कर ले थी जान। अतः इनके इस कारनामे से भड़के अंग्रेजों ने 14 अगस्त 1942 को महंगूराम को गोली से उड़ा दिया था।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।